जय हिंद दोस्तों, मैं दीपक आप सभी का स्वागत करता हूं एक बार फिर एक नए वीडियो में। तो दोस्तों पिछले महीने की बात करें तो पिछले महीने में सिर्फ दो वंदे भारत ट्रेनों की लॉन्चिंग हो पाई और इसीलिए अभी आई सी एफ चेन्नई में वंदे भारत के रेक्स का अच्छा स्टॉक बन चुका है और इसीलिए अगस्त के महीने में आपको नॉर्मल से कुछ ज्यादा वंदे भारत ट्रेनों की लॉन्चिंग देखने को मिल सकती है। और आज की इस वीडियो में ऐसे ही वंदे भारत के बारे में हम बात करने वाले हैं जिनकी लॉन्चिंग आपको अगस्त के महीने में देखने को मिल सकती है। इसीलिए वीडियो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस डिटेल वीडियो को। तो दोस्तों अगर हम ऐसे वंदे भारत की बात करें जिनकी लॉन्चिंग आपको अगस्त के महीने में देखने को मिल सकती है, तो इसमें सबसे पहले नंबर पर है पटना और हावड़ा के बीच में चलने वाली vande bharat train. और पटना और हावड़ा के बीच में चलने वाली इस वंदे भारत का पहला ट्रायल रन भी लिया जा चुका है। पटना से हावड़ा के बीच में ये ट्रेन लगभग पाँच सौ बत्तीस किलोमीटर की दूरी को तय करेगी और इसके लिए इस वंदे भारत ट्रेन को लगभग साढ़े छह घंटे का ही समय लगने वाला है, जो कि अब तक की ये सबसे तेज ट्रेन होगी इस रूट पर। इससे पहले दोस्तों पटना और हावड़ा के बीच में चलने वाली सबसे तेज ट्रेन थी राजधानी एक्सप्रेस, जो कि इस दूरी को छह घंटे और पचपन मिनट में पूरा करती थी। लेकिन हमारी वंदे भारत ट्रेन राजधानी एक्सप्रेस से पहले मात्र छह घंटे और तीस मिनट में आपको पटना से हावड़ा या फिर हावड़ा से पटना पहुंचाने वाली है और इसकी लॉन्चिंग आपको अगस्त के सेकेंड वीक में देखने को मिल जाएगी। हालांकि इसका सेकेंड ट्रायल रन अभी कंडक्ट किया जाना बाकी है और उम्मीद है कि पटना और हावड़ा सेक्शन पर इसका जो सेकेंड ट्रायल रन है वो भी जल्दी ही कंडक्ट कर लिया जाएगा। दोस्तों पटना से चलने वाली ये दूसरी वंदे भारत ट्रेन होगी, जबकि हावड़ा से चलने वाली ये तीसरी वंदे भारत ट्रेन होगी। दोस्तों यहाँ पर हमारे लिस्ट में दूसरे नंबर पर है चेन्नई और तिरुनेलवेली के बीच में चलने वाली वंदे भारत ट्रेन और ये भी एक मोस्ट इंपोर्टेंट रूट है वंदे भारत ट्रेन के लिए। चेन्नई से तिरुनेलवेली तक की ट्रेन लगभग साढ़े छह सौ किलोमीटर की दूरी को तय करने वाली है और जहां नॉर्मल ट्रेनें दस से ग्यारह घंटे के समय ले लेती है चेन्नई से तिरुनेलवेली पहुंचने में, वहीं हमारी इस वंदे भारत ट्रेन को सिर्फ आठ घंटे का ही समय लगने वाला है चेन्नई से तिरुनेलवेली जाने में। और इस वंदे भारत ट्रेन में आपको आठ कोच वाला रेक देखने को मिलेगा और चेन्नई से ऑलरेडी दो वंदे भारत ट्रेनें अलग अलग रूट पर चलाई जाती है। और अगर चेन्नई से तिरुनेलवेली के बीच में इस ट्रेन की शुरुआत होती है तो ये चेन्नई से चलने वाली तीसरी वंदे भारत ट्रेन भी होगी। और चेन्नई से तिरुनेलवेली के बीच में इस ट्रेन का इनॉग्रेशन आपको अगस्त के सेकेंड वीक में देखने को मिल सकता है। यहाँ पर दोस्तों बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं हमारे लिस्ट में तीसरे नंबर वाली वंदे भारत ट्रेन की। तो तीसरे नंबर पर है काचेगुड़ा और यशवंतपुर के बीच में चलने वाली वंदे भारत ट्रेन, जिसे आप हैदराबाद बैंगलोर वंदे भारत ट्रेन भी कह सकते हैं। दोस्तों काचेगुड़ा से यशवंतपुर के बीच में इस ट्रेन की शुरुआत आज से लगभग दो तीन महीने पहले ही होने वाली थी, लेकिन कई रीजन की वजह से ट्रेन अभी तक डिले होती रही। लेकिन फाइनली अब आपको अगस्त के महीने में काचेगुड़ा से यशवंतपुर के बीच में इस ट्रेन की शुरुआत देखने को मिल सकती है। बात कर ले इस ट्रेन के डिस्टेंस की, तो काचेगुड़ा से यशवंतपुर के बीच में ये ट्रेन लगभग छह सौ बारह किलोमीटर की दूरी को तय करेगी और जहां नॉर्मल ट्रेनें दस से ग्यारह घंटे का समय लेती है काचेगुड़ा से यशवंतपुर आने जाने में, वहीं हमारी इस सेमी हाई स्पीड ट्रेन को लगभग साढ़े सात घंटे का ही समय लगने वाला है यशवंतपुर से काचेगुड़ा या फिर काचेगुड़ा से यशवंतपुर आने जाने में। इस ट्रेन की शुरुआत होने से बैंगलोर और हैदराबाद की कनेक्टिविटी काफी ज्यादा बेटर होगी और एक तेज कनेक्टिविटी बन पाएगी इन्हें दोनों बड़े शहरों के बीच में। और बेंगलोर से हैदराबाद के बीच में चलने वाली इस vande bharat train में भी आपको आठ कोच वाला ही रैक देखने को मिलेगा और इस ट्रेन की भी शुरुआत आपको अगस्त के सेकेंड वीक में देखने को मिल सकती है। बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं चौथे नंबर वाली vande bharat train की। तो हमारे लिस्ट में चौथे नंबर पर है विजयवाड़ा और चेन्नई के बीच में चलने वाली vande bharat train. दोस्तों बात कर ले इस ट्रेन के डिस्टेंस की, तो ये ट्रेन चेन्नई से विजयवाड़ा तक लगभग चार सौ पचपन किलोमीटर की दूरी को तय करेगी, जहां नॉर्मल ट्रेनें सात से आठ घंटे का समय ले लेती है इस डिस्टेंस को पूरा करने के लिए। वहीं हमारी इस vande bharat train को चेन्नई से विजयवाड़ा आने जाने में छह घंटे से भी कम का समय लगने वाला है। हालांकि ये एक्सपेक्टेड है, एक्चुअल ट्रेवल टाइम तभी पता लग पाएगा जब इस ट्रेन का ट्रायल रन कंडक्ट किया जाएगा इस रूट पर। लेकिन दोस्तों यहाँ पर उम्मीद है कि चेन्नई से विजयवाड़ा पहुंचने में इस ट्रेन को छह घंटे का समय लगने वाला है। दोस्तों अगर विजयवाड़ा से चेन्नई के बीच में इस ट्रेन की शुरुआत हो जाती है तो विजयवाड़ा से चेन्नई का जो कनेक्टिविटी है वो काफी बेटर हो पाएगी इस ट्रेन के जरिए। और चेन्नई से ऑलरेडी दो वंदे भारत ट्रेनें अच्छे ऑक्यूपेंसी रेट के साथ अभी ऑपरेट की जाती है और यही वजह है कि भारतीय रेलवे चेन्नई को दो और vande bharat train से जोड़ना चाहती है। और दोस्तों चेन्नई से अभी तक जिस भी vande bharat train का इनॉग्रेशन भारतीय रेलवे ने किया है वो एक successful Vande Bharat train proof हो चुकी है भारतीय रेल नेटवर्क में। तो इसीलिए भारतीय रेलवे दो और vande bharat train को चेन्नई से जोड़ने वाली है। एक ट्रेन चेन्नई से तिरुनेलवेली के बीच में चलेगी और दूसरी ट्रेन चेन्नई से विजयवाड़ा के बीच में चलेगी। हालांकि चेन्नई से विजयवाड़ा के बीच में चलने वाली इस ट्रेन की शुरुआत पिछले दो से तीन महीने पहले ही हो जाने वाली थी, लेकिन इसको पता नहीं क्यों भारतीय रेलवे ने तब पोस्टपोन्ड कर दिया। लेकिन फाइनली अब इसकी शुरुआत आपको अगस्त के सेकेंड वीक में देखने को मिल सकती है। यहाँ पर दोस्तों बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं हमारे लिस्ट में पांचवें नंबर पर आने वाली vande bharat train की। तो ये ट्रेन दिल्ली से चंडीगढ़ के बीच में चलने वाली है। आपको तो पता ही है कि दिल्ली और चंडीगढ़ के बीच में ऑलरेडी शताब्दी एक्सप्रेस ट्रेन चलती है और दिल्ली चंडीगढ़ रूट भारतीय रेलवे का एक इंपॉर्टेंट रूट भी है। इसीलिए भारतीय रेलवे दिल्ली चंडीगढ़ रूट पर भी एक vande bharat train की शुरुआत करने वाली है। ये vande bharat train दिल्ली और चंडीगढ़ के बीच में लगभग दो सौ तैंतालीस यानी कि दो सौ तैंतालीस किलोमीटर की दूरी को तय करेगी और इसके लिए ट्रेन को मैक्सिमम तीन घंटे का ही समय लगने वाला है, जो कि अब तक सबसे तेज ट्रेन होगी इस रूट पर। बात कर ले दिल्ली चंडीगढ़ रूट की, तो इस रूट पर पैसेंजर का काफी ज्यादा क्राउड देखने को मिलता है और इस रूट पर शताब्दी ट्रेन भी अच्छी ऑक्यूपेंसी रेट के साथ ऑपरेट की जाती है, इसीलिए इस रूट को vande bharat train से भी भारतीय रेलवे जोड़ने वाली है। बात कर ले दिल्ली और चंडीगढ़ रूट के ट्रेवल टाइम की, तो इसे दो सौ तैंतालीस किलोमीटर की दूरी को तय करने में नॉर्मल ट्रेनों को लगभग चार घंटे का समय लग जाता है दिल्ली से चंडीगढ़ आने जाने में, लेकिन हमारी ये vande bharat train इस रूट पर अच्छी ट्रेवल टाइम को कट ऑफ करने वाली है और दिल्ली से चंडीगढ़ के बीच में चलने वाली इस ट्रेन की शुरुआत आपको अगस्त के तीसरे सप्ताह में देखने को मिल सकती है। बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं छठे नंबर पर आने वाली vande bharat train की। तो ये रूट भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रूट है, क्योंकि ये रूट है लखनऊ से प्रयागराज वाला और लखनऊ से लेकर प्रयागराज के बीच में भी आपको vande bharat train जल्द ही देखने को मिल सकती है। बात कर ले डिस्टेंस की तो लखनऊ से प्रयागराज का टोटल डिस्टेंस है लगभग दो सौ किलोमीटर और इस रूट पर चल रही ट्रेनों को लगभग साढ़े तीन से चार घंटे का समय लग जाता है लखनऊ से प्रयागराज आने जाने में। लेकिन हमारी vande bharat train की शुरुआत जब भी इस रूट पर होगी तो हमारी vande bharat train लखनऊ से प्रयागराज तीन घंटे से भी कम समय में पहुंच जाएगी और एक बेटर कनेक्टिविटी प्रोवाइड करवाएगी लखनऊ से प्रयागराज के बीच में। और दोस्तों हो सकता है कि गोरखपुर से लखनऊ के बीच में जो vande bharat train अभी फिलहाल चलती है उसी ट्रेन को प्रयागराज तक भारतीय रेलवे एक्सटेंड कर सकती है, क्योंकि इसको लेकर काफी ज्यादा मंथन अभी कर रही है भारतीय रेलवे। और अगर ऐसा होता है तो गोरखपुर, प्रयागराज और लखनऊ की कनेक्टिविटी काफी हद तक बेटर हो पाएगी इस ट्रेन के जरिए। और लखनऊ से प्रयागराज के बीच में चलने वाली इस vande bharat train के टाइम टेबल को लेकर भारतीय रेलवे अभी कई मीटिंग्स कर रही है और जल्द ही इसका टाइम टेबल भी फाइनल हो सकता है। और इस ट्रेन की शुरुआत आपको अगस्त के तीसरे या फिर चौथे सप्ताह में देखने को मिल सकता है। यहाँ पर दोस्तों बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं हमारे लिस्ट में सातवें नंबर पर आने वाली vande bharat train की। तो दोस्तों ये रूट है इंडिया की सबसे लंबी दूरी तय करने वाली vande bharat train की, क्योंकि इस ट्रेन की शुरुआत होगी प्रयागराज से और ये अपना सफर सहारनपुर में जाकर एंड करेगी, यानी कि प्रयागराज सहारनपुर vande bharat train की भी शुरुआत आपको अगस्त महीने में देखने को मिल सकती है। बात कर ले दोस्तों इस ट्रेन की डिस्टेंस की तो ये ट्रेन प्रयागराज से सहारनपुर तक लगभग सेवन सिक्स नाइन यानी कि सात सौ उनहत्तर किलोमीटर की दूरी को तय करेगी। और जहां नॉर्मल ट्रेनों को तेरह से पंद्रह घंटे का समय लग जाता है प्रयागराज से सहारनपुर आने जाने में, वहीं हमारी इस vande bharat train को नौ से दस घंटे का ही समय लगने वाला है इस डिस्टेंस को पूरा करने के लिए। और ये ट्रेन भाया लखनऊ होकर जाएगी। साथ ही दोस्तों ये ट्रेन मुरादाबाद को भी कनेक्ट करने वाली है, तो ऐसे में मुरादाबाद से होकर जाने वाली ये पहली vande bharat train भी हो सकती है। हालांकि इस ट्रेन का जो मैक्सिमम परमिसिबल स्पीड है वो सिर्फ एक सौ दस के एम पी एच होने वाला है, लेकिन इस ट्रेन का स्टॉप्स कम होने की वजह से ट्रेवल टाइम काफी हद तक रिड्यूस हो जाएगा इस रूट पर, इसीलिए ये ट्रेन नौ से दस घंटे में इस दूरी को पूरा कर पाएगी। और दोस्तों लखनऊ और प्रयागराज के बीच में चलने वाली इस vande bharat train की लॉन्चिंग को लेकर पिछले दो महीने से ही चर्चा चल रही है और इसको लेकर उम्मीद है कि सारी चीजें जल्द ही क्लियर हो जाएगी और इसकी लॉन्चिंग आपको अगस्त के लास्ट वीक में देखने को मिल सकती है। यहाँ पर दोस्तों बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं सबसे लास्ट नंबर यानी कि आठ नंबर पर आने वाली vande bharat train की, जिसकी लॉन्चिंग आपको अगस्त महीने में देखने को मिल सकती है। तो दोस्तों ये रूट भी पिछले दस से बारह महीने से पेंडिंग पड़ा हुआ है vande bharat train चलने के इंतजार में, क्योंकि दोस्तों ये रूट है लखनऊ दिल्ली वाला और लखनऊ से दिल्ली के बीच में भी आपको vande bharat train की कनेक्टिविटी बहुत जल्दी देखने को मिल सकती है। दोस्तों बात कर ले लखनऊ दिल्ली vande bharat के रूट के बारे में, तो ये ट्रेन लखनऊ से खुलने के बाद बरेली और मुरादाबाद होते हुए दिल्ली तक चलेगी और ये ट्रेन दिल्ली के आनंद विहार टर्मिनल से ऑपरेट की जाएगी। दोस्तों बात कर ले लखनऊ और दिल्ली के डिस्टेंस की, तो अगर ये ट्रेन बरेली और मुरादाबाद होकर दिल्ली की तरफ जाती है तो ये ट्रेन लगभग चार सौ अठहत्तर किलोमीटर की दूरी को तय करेगी और जहां नॉर्मल ट्रेनों को इस दूरी को तय करने में सात से आठ घंटे का समय लग जाता है, वहीं हमारी इस vande bharat train को मैक्सिमम छह घंटे का ही समय लगने वाला है इस रूट पर और सिर्फ छह घंटे के अंदर आप लखनऊ से दिल्ली या फिर दिल्ली से लखनऊ आ जा सकते हैं। हालांकि दोस्तों इसको लेकर कई मीडिया रिपोर्ट्स भी सामने निकल के आ रहे हैं और यहाँ पर सुनने में यह भी आ रहा है कि लखनऊ और दिल्ली के बीच में जो I R C T C Tejas express चलती है उसको रिप्लेस किया जा सकता है vande bharat train से। लेकिन यहाँ पर तेजस एक्सप्रेस भाया कानपुर होकर दिल्ली की तरफ जाती है और हमारी vande bharat train मुरादाबाद होकर दिल्ली की तरफ जाने वाली है। तो ये vande bharat train तेजस को रिप्लेस करेगी या फिर नहीं, इसके ऊपर तो कोई भी कंफर्मेशन नहीं है। लेकिन हाँ, दिल्ली और लखनऊ के बीच में चलने वाली इस vande bharat train का जो टाइम टेबल है इसे बनाने के लिए भारतीय रेलवे काफी जोरों शोरों से जुटा हुआ है और लखनऊ से दिल्ली जाने वाली vande bharat train की भी शुरुआत आपको अगस्त के लास्ट वीक में देखने को मिल सकती है। दोस्तों लखनऊ से गोरखपुर के लिए ऑलरेडी vande bharat train चल रही है और ऐसे में लखनऊ से प्रयागराज और लखनऊ से दिल्ली के बीच में भी भारतीय रेलवे ने प्लानिंग कर रखा है vande bharat train चलाने के लिए। और इन्हें दोनों वंदे भारत ट्रेनों की शुरुआत अगर लखनऊ से होती है तो लखनऊ से दिल्ली जाने वाले यात्रियों को और साथ ही लखनऊ से प्रयागराज आने वाले यात्रियों को काफी ज्यादा सुविधा मिलने वाला है। बाकी दोस्तों शुरुआती चार रूट जिसको इस वीडियो में मैंने आप सभी के साथ शेयर किया, उन सभी चार रूट पर लॉन्चिंग आपको एक साथ ही देखने को मिल सकती है, क्योंकि पिछले कई महीनों से भारतीय रेलवे एक साथ दो, तीन या फिर पांच vande bharat train को इनॉग्रेट कर देती है। तो इस बार भी काफी ज्यादा चांसेस है कि इन चारों रूट पर एक साथ ही आपको लॉन्चिंग देखने को मिल जाए। बाकी बचे इन चार रूट पर लॉन्चिंग आपको अगस्त के लास्ट वीक तक देखने को मिल सकती है। हालांकि दोस्तों इसको लेकर भारतीय रेलवे ने अभी तक कोई भी कंफर्मेशन जारी नहीं किया है, इसीलिए इन सभी रूटों में कुछ चेंजेस भी देखने को मिल सकता है। और यहाँ पर कुछ नए रूट्स जिनको लेकर अभी कोई भी चर्चा नहीं है, वैसे रूट्स पर भी आपको vande bharat train की लॉन्चिंग अगस्त के महीने में देखने को मिल सकती है। बाकी आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि इन सभी आठ रूट में आपका रूट का नाम है या फिर नहीं, और अगर आपका रूट का नाम है तो आपके रूट पर चलने वाली इस vande bharat train का स्टॉपेज कहाँ कहाँ होना चाहिए, ये आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। बाकी दोस्तों इन सभी आठों vande bharat train को लेकर कोई भी ऑफिशियल अनाउंसमेंट होता है तो मैं आपको सबसे पहले बताने की कोशिश करूंगा। और अगर आपका कोई भी सवाल है जो आप मुझसे पूछना चाहते हैं तो आप मेरे इंस्टाग्राम पर आ सकते हैं, मेरा इंस्टाग्राम का लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और आज का वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मैं मिलता हूँ किसी और नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।